अगर सोनिया जी उस गांधी परिवार की सदस्या नहीं होती तो शायद उनकी स्वीकार्यता नहीं होती। उस संक्रमण काल में मैं अपनी मान्यताओं, अपनी विचारधाराओं के आधार पर मैंने अपने आप को राजनीति के लिए फिट नहीं माना। मुस्लिम समुदाय में केवल शिया समुदाय है जिसको प्रतिनिधित्व दिया जा रहा है, लेकिन जो अहले सुन्नत है जो बड़ी तादाद में है इस देश में, उसको प्रतिनिधित्व नहीं दिया जा रहा। मुसलमान तो दरअसल भाजपा तो सदैव से एक दूरी बना करके मुसलमानों से चला, लेकिन जो अपने आप को समाजवादी कहते हैं या जो अपने आप को कांग्रेसी कहते हैं, उन्होंने भी कभी मुसलमान को इंसान माना ही नहीं। सभी लोगों के खिलाफ कुछ ना कुछ जांचें चल रही हैं और सत्ता में चूंकि भाजपा है तो भाजपा अपनी एजेंसीज के जरिए उनको नियंत्रण में रखना चाहती है। राजनीति में एक विचारधारा होनी चाहिए, लोग अब विचारधारा के साथ नहीं रह गए, इसीलिए राजनीति संक्रमित हो रही है।
नमस्कार। इस समय चुनावी माहौल को समझने के लिए देश के अलग अलग जगहों पे हम जा रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर में 2024 का ये जो रण है, ये जो समर है, वो किसके पक्ष में जाएगा। क्या डॉट वाला इंडिया अपने अस्तित्व को स्थापित कर पाएगा देश में, या फिर Modi हैट्रिक लगा पाएंगे। इस समय हम Congress के गढ़ Raibareli में हैं, जहां से Congress की पूर्व अध्यक्षा सोनिया गांधी लड़ती थी। बहरहाल इस बार वो राज्यसभा राजस्थान से जाने के बाद ये सीट छोड़ दिया है उन्होंने। और अब देखने वाली बात यह है कि क्या विरासत को संभालने की जो पैमाइश है वो किस आधार पर किसके साथ जाएगी। बहरहाल आज हमारे साथ इस समय Raibareli के ही राजा साहब हैं, जानने की कोशिश करेंगे कि राजनीतिक आबो हवा को कैसे ये समझते हैं, क्या बदलाव की बयार है या फिर गढ़ को कायम रखा जाएगा। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत
बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
है। राजनीतिक को अगर समझने की कोशिश करें, खासतौर से Raibareli की राजनीति को, या फिर आपके राजनीतिक जीवन के बारे में समझना हो तो क्या कहेंगे, कहां से शुरुआत हुई आपकी राजनीति
उन्नीस सौ तिरासी में मैं जनता पार्टी से मेरी राजनीतिक शुरुआत हुई थी। मैं छात्र जनता का यहाँ पर अध्यक्ष था और बाद के वर्षों में जब बोफोर्स के मुद्दे को लेकर के वीपी सिंह Congress से अलग हुए, तब हम लोग सब जनता दल में आ गए।
जी। जी।
जनता पार्टी भी उसी में विलीन हुई थी और उन्नीस सौ नवासी में मैं जनता दल का अध्यक्ष यहाँ पर रहा।
उसके बाद
और फिर लंबे समय तक मुझे ऐसा लगा कि जो राजनीति का ये संक्रमण काल चल रहा है, उस संक्रमण काल में मैं अपनी मान्यताओं, अपनी विचारधाराओं के आधार पर मैंने अपने आप को राजनीति के लिए फिट नहीं माना। तो मैं सामाजिक तौर पर सक्रिय हूँ, लेकिन किसी राजनीतिक दल में नहीं हूँ।
राजनीति में उसके बाद से Congress ने भी बड़ा बदलाव किया, क्यों नहीं आपका मन हुआ कि Congress की तरफ चला जाए जाए? उसके बाद फिर इधर बीजेपी भी संगठित हो गई, क्यों नहीं लगा कि आप उसकी तरफ चले जाए?
देखिए, हमारी तो स्थापना ही Congress के विरोध के विचारों के साथ हुई थी। मैं उन लोगों के बीच में रहता था जो लोग Congress की सत्ता को यहाँ से उखाड़ फेंकने के लिए प्रतिबद्ध थे। राजनारायण जी का सानिध्य बहुत बचपन से मुझको मिला, वो हमारे ही आवास पर रहते थे।
तो Congress के साथ जाने का तो कभी विचार नहीं आया।
नहीं सर, लोगों का मन तो बीच बीच में बदलता रहा ना। बहुत सारे ऐसे राजघराने रहे जो बाद में निर्दलीय गए, उसके बाद किसी न किसी पार्टी का साथ ले लिया।
राजनीति में एक विचारधारा होनी चाहिए। लोग अब विचारधारा के साथ नहीं रह गए, इसीलिए राजनीति संक्रमित हो रही है। लोग अब व्यक्तियों के साथ जा रहे हैं, विचारधारा के साथ नहीं जा रहे।
क्या लगता है कि बीजेपी भी संक्रमित है इस बार?
निश्चित रूप से संक्रमित है भाजपा। जो किसी ज़माने में कहा जाता था कि पार्टी विद अ डिफरेंस, वो भाजपा कैडर बेस्ड पार्टी थी। संघ ऐसा शायद विश्व का सबसे अनुशासित संगठन उसका संरक्षण करता था। वो भाजपा अपने मूल कैडर से हट करके अब आयातित लोगों की पार्टी बन गई है। जो जीत सकता है उसको किसी भी दल से किसी भी तरह से लेकर के आओ और अपनी पार्टी का टिकट दे दो और जिताओ। इस आधार पर भाजपा चल रही, तो वो विद अ डिफरेंस नहीं रह गई है।
नहीं तो बीजेपी तो आरोप लगाती है, ये भी कहती है खुल के कि भाई हम हम किसी को जबरदस्ती थोड़ी ना बुला रहे, हमारी विचारधारा उनको सूट कर रही है इसलिए वो हमारे साथ आ रहे।
निश्चित रूप से, क्योंकि लोगों की भी अपनी मजबूरियां हैं। मैं भाजपा के का ही केवल विरोध नहीं कर रहा हूँ, जो दूसरे दल भी हैं जो भाजपा का विरोधी अपने आप को कहते हैं, वो लोग भी नैतिक रूप से कहीं ना कहीं गलत रहे हैं। सभी लोगों के खिलाफ कुछ ना कुछ जांचें चल रही हैं और सत्ता में चूंकि भाजपा है तो भाजपा अपनी एजेंसीज के जरिए उनको नियंत्रण में रखना चाहती है और वो समझौते कर रहे हैं।
अच्छा, आपको लगता है कि ये जो आरोप विपक्ष सदैव लगाता रहा कि देखिए ईडी और सीबीआई का भाई साहब दुरुपयोग हो रहा है, तो आपको लगता है जांचें चल रही है ये भी आप कह रहे हैं, और उसके पीछे ये भी कह रहे हैं कि मतलब वो जांच से डर के मारे लौट के आ रहे हैं इधर से?
निश्चित रूप से आप कन्विक्शन रेट देख लीजिए, जो ईडी के टोटल केसेस हैं, सवा पाँच हज़ार केसेस हैं, उसमें कन्विक्शन का रेट केवल ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट है। तो निश्चित तौर पर ये आरोप गढ़े जा रहे हैं। और फिर माननीय मुलायम सिंह जी पर आय से अधिक संपत्ति का मुकदमा था, akhilesh Yadav जी पर आय से अधिक संपत्ति का मुकदमा, मायावती जी के ऊपर आय से अधिक संपत्ति का मुकदमा, दस साल की आपकी सत्ता हो गई, ये फाइलें क्यों नहीं निस्तारित हो रही?
क्वेश्चन मार्क है। अच्छा, एक चीज़ ये समझ आ रहा है, मान लीजिए जैसे कि हम इस समय ये भी कहा जाता है कि ये Congress का गढ़ है, इसे Congress इस यहाँ की जनता ने Congress को बहुत प्यार दिया, तो क्या लगता है कि इस प्यार की एवज में क्या कहाँ काम हुए, कहाँ कहाँ काम हुए?
कुछ चीज़ें मैं यहाँ के इतिहास के बारे में आपको बताना चाहूँगा अपने अनुभव के आधार पर। उन्नीस सौ तिरासी में मैं नया नया राजनीति में आया था। इंदिरा जी उस दौर में एक कार्यक्रम प्रतिवर्ष करती थी। यहाँ पर एक फील्ड हॉस्टल है और वहाँ पर वो विकास गोष्ठी करती थी। उसमें प्रायः वो पूरे ज़िले के जनप्रतिनिधियों को, छोटे जनप्रतिनिधियों को, ग्राम प्रधानों को, बीडीसी मेंबर्स को, विधायकों को, सबको निमंत्रित करती थी और एक साल में उन्होंने क्या किया है इसका लेखा जोखा वो देती थी और अगले वर्ष में क्या करना है इसका प्रस्ताव वो जनता से ही मांगती थी।
जी।
तो विकास गोष्ठी उन्होंने किया। अब हम राजनीति में नए आए थे, हमें उनका विरोध करना था, तो हम 10-12 लोग फील्ड हॉस्टल में उनका विरोध करने के लिए काला झंडा दिखाने के लिए चले गए इंदिरा जी को।
इंदिरा जी।
और जब इंदिरा जी आई तब एसपीजी की सुरक्षा नहीं होती थी, फिर भी अच्छी खासी सुरक्षा होती थी। हम जब इंदिरा जी कार, कार से उतरी, हम लोगों ने काले झंडे निकाल करके लहराए और उनका मुर्दाबाद किया, तो पुलिस ने हम लोगों को पीछे ढकेला। इंदिरा जी की नज़र पड़ गई और उन्होंने पुलिस को रोका और आगे बढ़ करके आई। हम सब लोगों के हाथ से उन्होंने काला झंडा ले लिया। उन्होंने कहा तुम दिखाना चाहते थे, हमने ले लिया, तुम्हारा काम पूरा हो गया, अब चलो विकास गोष्ठी में बैठो। आज राजनीति में ऐसे आदर्शों की अपेक्षा नहीं की जा सकती।
Modi तो कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास।
कहा ही जा रहा है। इसी दौर में मौलाना आज़ाद छात्रवृत्ति समाप्त कर दी गई, जो अल्पसंख्यक छात्रों को उच्च शिक्षा के लिए दी जाती थी। तो एक वर्ग को आपने काट दिया, तो सबका विकास कैसे संभव होगा?
नहीं तो वही तो फिर से कह रहे हैं सर, आप बात वहीं पे आ गई। मैनिफेस्टो में Congress ये कह रही कि हम अगर सत्ता में आ गए तो हमसे वापस लेके आ जाएंगे वो वही।
बहुत बहुत ईमानदारी से अगर मैं कहूँ तो अगर Modi का विरोध अपनी जगह पर जायज़ है, तमाम सवालों पर भूख, गरीबी, महंगाई, अशिक्षा, इन पर उनका विरोध किया जा सकता है, लेकिन विरोध करेगा कौन?
हाँ।
करना, करने का दायित्व तो विपक्ष का था ना। विपक्ष ने, आप बताइए कि पिछले 10 वर्षों पर पूरे राष्ट्र का विपक्ष कभी सड़कों पर आया? मेरा अपना मानना है लोकतंत्र में जब सड़कें सूनी हो जाती हैं तो संसद आवारा हो जाती है। अगर आज जो कुछ भी विषम परिस्थितियां भारतीय राजनीति की हैं, उसके लिए Modi और भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा जिम्मेदार यहाँ का विपक्ष है।
जी। विपक्ष कहता है कि हमको बोलने ही नहीं दिया जाता, तो कहां से बोले विपक्ष, कैसे सड़क पर उतरे?
ये, ये हिम्मत तो, ये हिम्मत तो क्रिएट करनी पड़ेगी। 1974 में लालू यादव बहुत छोटे आदमी थे, पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष थे। देश में जब जगमोहन लाल सिन्हा ने इंदिरा गांधी के निर्वाचन को इलाहाबाद हाईकोर्ट से अवैध किया, तब भी आतंक की स्थिति थी, पूरे देश का राजनीतिक वर्ग जेलों में डाल दिया गया था।
जी।
और उस दौर में लालू यादव ने पटना विश्वविद्यालय में इमरजेंसी के विरोध में आंदोलन चालू किया और वही आंदोलन पूरे देश में फैला। किसी एक व्यक्ति ने हिम्मत किया, ये हिम्मत क्यों नहीं करते हैं आज के लोग?
अच्छा ठीक है, हिम्मत ठीक है, सत्ता में विपक्ष में थोड़ा सा कमजोर महसूस कर रहे हैं क्योंकि कह रहे हैं ईडी सीबीआई का दुरुपयोग हो रहा है, ये आप भी आरोप लगा रहे हैं। एक बात इसमें ये भी उठ के आ रही है कि जब इनके मैनिफेस्टो की बात हो रही है Congress की, तो Modi कहते हैं कि ये मुस्लिम लीग वाला मैनिफेस्टो है।
निश्चित तौर पर अगर सबके लिए कुछ ना कुछ देने की कोशिश की जा रही है, अब आप ये तो नहीं कर सकते कि आप देश की एक आबादी को जो सांस्कृतिक तौर पर लंबे समय से इस देश का नागरिक है, आप उसको कहीं यहाँ से बाहर नहीं निकाल सकते हैं।
कौन बाहर निकाल रहा है?
अगर आप उनके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं,
कैसे नहीं कर रहे हैं? कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास, और वो अल्पसंख्यक समाज को क्या वो आ, आवास नहीं दे रहे? क्या वो शौचालय नहीं दे रहे? क्या वो अनाज का वितरण नहीं हो रहा?
ले, लेकिन प्रतिनिधित्व नहीं दे रहे हैं।
मुख्तार अब्बास नकवी बड़े नेता,
वो एक संप्रदाय विशेष, मुस्लिम समुदाय में केवल शिया समुदाय है जिसको प्रतिनिधित्व दिया जा रहा है, लेकिन जो अहले सुन्नत है जो बड़ी तादाद में है इस देश में, उसको प्रतिनिधित्व नहीं दिया जा रहा।
तो अल्पसंख्यक विभाग बना दिए, कह रहे कि इसमें उनका भागीदारी है। महिला को जो है मुस्लिम महिलाओं को कह रहे हैं कि मुस्लिम महिला, अब एक एक स्लोगन आ गया, दूरी है ना खाई है Modi हमारा भाई।
कुछ कुछ चीज़ें जैसे हलाला पर उन्होंने कानून बनाया, वो निश्चित रूप से स्वागत योग्य कदम है, लेकिन ये उत्पीड़न केवल अल्पसंख्यक समुदाय में नहीं है, ये उत्पीड़न हिंदू समाज में भी है।
जी।
तो
वो कहते हैं पसमानदा समाज के जो है विकास की हम बात कर रहे हैं और हम उनको आगे ला रहे हैं।
पसमानदा समाज का निश्चित रूप से विकास होना चाहिए, लेकिन मुसलमान तो दरअसल भाजपा तो सदैव से एक दूरी बना करके मुसलमानों से चला, लेकिन जो अपने आप को समाजवादी कहते हैं या जो अपने आप को कांग्रेसी कहते हैं, उन्होंने भी कभी मुसलमान को इंसान माना ही नहीं।
जी।
मुसलमान तो इस देश में वोट माना
मेरा सवाल यही था कि आखिर में आप आप किसको हितैषी मानते हैं कि जो अल्पसंख्यक समाज के लिए बहुत बड़ा मतलब ऐसा ऐतिहासिक कार्य किया जिसको भुलाया नहीं जा सकता।
नहीं, मुसलमान को केवल वोट माना गया है। इस देश का जो पहला ऑर्डिनेंस पास हुआ था नेहरू जी के ज़माने में, उसी दिन से मुसलमान को वोट मान लिया गया था। पहला ऑर्डिनेंस ये पास किया गया था कि देश में जब ईद पड़ेगी तो जिले का डीएम और एसपी ईदगाह के बाहर खड़ा होकर के इलायची लौंग लेकर खड़ा होगा और जब मुस्लिम बंधु आएंगे तो उनको इलायची लौंग पेश करके उनसे गले मिलेगा। वो पहली बार एहसास कराया गया कि तुम हमारे लिए कुछ विशेष हो। वो अपने बच्चे को मदरसे में भेजने के बाद कुछ दिन बाद स्कूटर का मिस्त्री, दर्जी कुछ ना कुछ बना देते हैं और अपने आप को रोजगार से जोड़ लेते हैं। वो उनका अपना निजी प्रयास है, सरकारों से उन्हें कुछ नहीं मिला।
इनके मैनिफेस्टो की बात फिर से इसलिए चर्चा कर रहा हूँ, कह रहे हैं कि पचास परसेंट मौका देंगे, बाहर जाए, सऊदी में पढ़े और भी जहां कहीं पढ़े, ये rahulgandhi कहते हैं। और दूसरा सवाल इसी के साथ जोड़ना चाहता हूं कि rahulgandhi कहते हैं कि देश में मुस्लिम डरा हुआ है, आपको महसूस होता है?
हाँ, निश्चित रूप से ऐसा महसूस होता है, बिल्कुल होता है। हमारे यहाँ का वातावरण बदल गया। जिन जगहों पर पूरी रात में रौनक रहा करती थी वहाँ,
मुस्लिम डरा हुआ है, व्यक्ति विशेष की बात हो रही है।
हाँ हाँ, केवल मुस्लिम डरा हुआ।
Raibareli में सोनिया जी ने ऐसा क्या कुछ किया कि जो अभी तक याद किया जाना चाहिए और उसको आगे बढ़ाने के लिए यहाँ की जनता फिर से एक बार उनकी तरफ।
सोनिया जी के कार्यों को भुलाया जा सकता था, लेकिन बीते दस वर्षों में इस जिले को उपेक्षित रखा गया, अछूत बना करके रखा गया, यहाँ के लिए कोई योजना आई ही नहीं।
सांसद निधि नहीं दी
सोनिया सोनिया जी के ज़माने में जो एम्स आया था, जो रेल कोच फैक्ट्री आई थी, उस एम्स के भी निर्माण के बाद ही यहाँ पर उपकरण बहुत जल्दी आ गए थे।
जी,
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गोरखपुर में एम्स खोला और Raibareli के उपकरण खुल करके वहाँ चले गए।
Raibareli का एम्स जो है एक औपचारिक संस्थान बनकर के रह गया है। एम्स ऐसे महत्वपूर्ण संस्थान जिसे देश का सबसे बड़ा चिकित्सा संस्थान कहा जाएगा, उसमें संविदा के डॉक्टर रखे जा रहे हैं। हमारे यहाँ केवल नौ विशेषज्ञ डॉक्टर हैं Raibareli एम्स में। यहाँ डिपार्टमेंट्स नहीं हैं। यहाँ अगर रेडियोलॉजी है, न्यूरोलॉजी है तो रेडियोलॉजी नहीं है। पेशेंट को अगर
क्या सदन में कभी चर्चा नहीं हो सकती सर कि इत, इतनी उपेक्षा हो रही है?
ये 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 दायित्व तो सदन के सदस्यों का है, लेकिन सदन के सदस्य मौन हो गए हैं।
क्यों?
सदनों में सवाल नहीं उठ रहे हैं क्योंकि अब जो है विचारधारा के आधार पर होल्डिंग से नेता बन रहे हैं। पढ़ना लिखना कोई चाहता नहीं है। आपके पास पैसा आ गया, आप ऐसी परंपराएं चल गई हैं कि आपने उस पैसे को लुटा करके वोट खरीद लिया और सदनों
आपको लगता है कि सोनिया जी भी होल्डिंग वाली नेता है?
नहीं, सोनिया जी भी उसी परंपरा से आई हैं। अगर सोनिया जी उस गांधी परिवार की सदस्या नहीं होती तो शायद उनकी स्वीकार्यता नहीं होती। Raibareli के आधार पर अगर आप पूछेंगे तो मैं ये कहूँगा कि सोनिया जी यहाँ पर चुनाव जीत सकती हैं, या वो प्रियंका जी आएंगी तो वो चुनाव जीतेंगी यहाँ पर।
अब तो नहीं, अब तो और राज्य हाँ। जी।
लेकिन अगर राष्ट्रीय पैमाने पर देखा जाएगा तो अभी विपक्ष ने कोई ऐसा उदाहरण प्रस्तुत नहीं किया कि जनता उनकी तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित हो।
बीजेपी जिस तरीके से उत्साहवर्धन अपने आप को कर रही है, अपने नेताओं को कर रही है, कह रही है कि भैया जैसे हमने गढ़ अमेठी खत्म किया था, मेरा आखिरी सवाल है कि गढ़ अमेठी खत्म किया था, वैसे गढ़ Raibareli खत्म करेंगे।
हाँ, ये वो कह सकते हैं, लेकिन मैं उनके लिए भी कह सकता हूँ कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट है और उस पर चढ़कर केवल झंडा गाड़ा जाता है। मकान उस ऊंचाई पर किसी ने नहीं बनाया, उतरना तो उनको भी पड़ेगा।
अखिलेश और राहुल दो युवाओं की जो जोड़ी उत्तर प्रदेश में फिर से आई है, Congress को मतलब पंजे को साइकिल का सहारा जो मिला है, ये कुछ बड़ा कुछ करेगा?
समाजवाद को बाद की पीढ़ियों ने जाति के दायरे में ला दिया। समाजवाद एक व्यापक विषय था जिसे डॉक्टर लोहिया और आचार्य नरेंद्र देव लेकर के आए थे, लेकिन उस समाजवाद को मुलायम सिंह यादव जी और akhilesh Yadav जी ने कुछ जाति के दायरे में बांध दिया। अब वो एक सीमित दायरा रह गया। लोहिया ने तो जाति तोड़ो आंदोलन चलाया था, लेकिन मुलायम सिंह का दौर आते आते वो यादव यादव होने का मतलब समाजवादी हो गया। तो समाजवाद कहीं कमज़ोर हुआ
साथ आने के बाद
है। समाजवाद का व्यापक जो असर हुआ था वो कमज़ोर हुआ है, तो उससे तो संख्या बल घटा है। और शायद राहुल जी मेहनत जो ज़रूर बहुत कर रहे हैं, पूरे देश में उन्होंने पदयात्राएं किया, लेकिन अभी उनको उनका इम्पैक्ट उतना पड़ नहीं रहा, समाज उन्हें उतनी गंभीरता से नहीं ले रहा।
जी इम्पैक्ट वक्त लगेगा।
निश्चित रूप से वक्त लगेगा।
चलिए, बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कुल मिला के हाँ, हम अलग अलग लोगों से मिलने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे आखिर में Raibareli क्या कहती है उसके हक और हुकूक के लिए।
बहुत आभार।
क्या जो अभी सत्तासीन यानी जो पद पे रही वो पूरी तरीके से उन्होंने काम किया या फिर बदलाव की बयार है, ये एक एक लोगों से मिलकर आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे।